नमस्कार, मैं हूं माही सिंह और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। आज आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे खास प्रोग्राम सियासी पंचनामा में। आज बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश की राजनीति को लेकर। उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से उपचुनाव को लेकर सियासी माहौल गरमाया है, अब ऐसे में छोटे दल भी निकलकर सामने आते हुए नजर आ रहे हैं। जी हाँ, आपको बता दें तीन सीटों पर आज ओवैसी ने अपने प्रत्याशी उतार दिए हैं। ऐसे में माना यह जा रहा है कि पल्लवी पटेल भी उनके साथ आती हुई नजर आएंगी। अब ऐसे में देखना होगा कि आखिरकार swami prasad maurya क्या कुछ खेला करते हुए नजर आते हैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से उनका रसूख रहा है और कहीं ना कहीं जिस तरीके से पहले वो अपना दमखम दिखाते हुए नजर आते थे, अपने विवादित बयानों को लेकर अक्सर चर्चा में बने रहते थे। जब भारतीय जनता पार्टी में थे तब भी कहीं ना कहीं swami prasad maurya ने कई ऐसे विवादित टिप्पणियां दी जिसकी वजह से शायद उनको भारतीय जनता पार्टी ने बाहर का रास्ता दिखा दिया। अब ऐसे में फिर से अखिलेश यादव के साथ गठबंधन करते हैं, वो भी नहीं चल पाता है। फिर अब वो गठबंधन करने की तैयारी में है। चंद्रशेखर आजाद रावण या mayawati की पार्टी होगी, इस पर आज चर्चा करेंगे, क्योंकि अभी इस पर कहीं ना कहीं एक सस्पेंस बनता हुआ नजर आ रहा है। माना यह जा रहा है कि swami prasad maurya अभी आ, अपने आ, कहीं ना कहीं डिसीजन को लेकर कंफ्यूज नजर आ रहे हैं कि आखिरकार आज़ाद की पार्टी बेस्ट रहेगी या mayawati के साथ जाना सही रहेगा। आज इन्हीं तमाम मुद्दों पर चर्चा करेंगे। हमारे साथ मनीष मौजूद है। मनीष, क्या लगता है कि उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से सियासी माहौल बन रहा है, अब ऐसे में इंडिया गठबंधन है, एनडीए गठबंधन है, दो बड़े ऐसे गठबंधन हैं जिनको लेकर कहीं ना कहीं पार्टियों को लगभग जीत दर्ज हो जाती है या फिर जीत के आसपास रहते हैं।
जी।
जैसे भारतीय जनता पार्टी ने बहुमत बना लिया, वहीं अगर देखा जाए तो कांग्रेस और अखिलेश भी कहीं ना कहीं इस बार बेहतर प्रदर्शन करते हुए नजर आए।
जी।
तो सबसे ज़्यादा अगर कम सीटें आई हैं mayawati, क्या वो तो शून्य के बराबर रह गई हैं और चार सौ बत्तीस सीटों पर उतरती हैं और एक भी प्रत्याशी जीत नहीं दर्ज कर पाता। तो क्या आ, उनके साथ एक बैकड्रॉ ये निकल कर आता है कि वो, वो किसी के साथ गठबंधन में नहीं है या फिर छोटे-छोटे दल उनके साथ नहीं जुड़े हैं?
जी।
क्योंकि आप देखिए mayawati का एक रसूख रहा है, चार बार की मुख्यमंत्री रही और ऐसे में सडन उनका ड्रॉप डाउन हो जाना कहीं ना कहीं क्या इस बात की तरफ संकेत देते हैं कि अब mayawati को भी इन छोटे दलों का साथ ले लेना चाहिए, जिसमें swami prasad maurya, पल्लवी पटेल और अगर देखा जाए तो ओवैसी की पार्टी चंद्रशेखर आजाद रावण भी इसमें शामिल हो सकते हैं।
जी। जी।
क्या लगता है?
जी बिल्कुल माही, यहाँ पर देखा हमने किस तरह से उपचुनाव का माहौल बनता हुआ नजर आ रहा है उत्तर प्रदेश में और 10 सीटों पर उपचुनाव होना था।
हम्म।
हालांकि चुनाव आयोग ने 9 सीटों पर ऐलान किया है, अभी एक सीट को अभी यहाँ पर ऐलान नहीं किया है। तो ऐसे में अब 9 सीटों पर उपचुनाव के जो समीकरण फिलहाल देखे जा रहे हैं उसमें कहीं ना कहीं अखिलेश यादव और भारतीय जनता पार्टी पहले और दूसरे नंबर पर हैं, यानी कि अखिलेश यादव की समाजवादी पार्टी पहले नंबर पर देखी जा रही है और दूसरे नंबर पर जो देखी जा रही है वो भारतीय जनता पार्टी।
हम्म।
सीधे तौर पर अगर देखा जाए तो इंडिया एनडीए गठबंधन के तहत अगर चुनाव लड़ा जाता है तो इंडिया एनडीए गठबंधन का यहाँ पर मुकाबला है और, और नहीं तो अगर पार्टी के अकॉर्डिंग हम देख लें तो यहाँ पर समाजवादी पार्टी वर्सेस भारतीय जनता पार्टी के बीच जो यहाँ पर मुकाबला देखा जा रहा है। लेकिन अब देखा जाए तो 5 सीटें समाजवादी पार्टी की जिताऊ सीटें हैं, तो उस पर कहीं ना कहीं अखिलेश यादव पूरी तरह से दावा ठोकते हुए नजर आ रहे हैं, जीत का ऐलान अभी से ही करते हुए नजर आ रहे हैं।
हम्म।
इस, इसका मतलब यह है कि पूरी तरह से कॉन्फिडेंट है इस बात को लेकर कि उन पांच सीट पर तो जीत दर्ज है समाजवादी पार्टी की। लेकिन अगर पूरे सिनेरियो को देखा जाए तो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी की अंतरकलह कह लें या फिर केशव प्रसाद मौर्य और जो योगी आदित्यनाथ के बीच जो तीखी नोकझोंक चलती नजर आई है लोकसभा चुनाव के बाद से ही, मुख्यमंत्री पद को लेकर के मुख्यमंत्री से पद से इस्तीफा देना पड़ेगा योगी आदित्यनाथ को, क्योंकि लोकसभा चुनाव में जो हार हुई उसका सारा ठीकरा यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी ने और तमाम यहाँ पर जो एनडीए के सहयोगी दल है उन्होंने योगी आदित्यनाथ पर फोड़ दिया। तो कहीं ना कहीं ये स्थिति रही भारतीय जनता पार्टी की, लेकिन उस स्थिति से उभरते हुए भारतीय जनता पार्टी एक बार फिर से कमबैक करती हुई नजर आ रही है उत्तर प्रदेश की राजनीति में। लेकिन देखा जाए तो अब यहाँ पर अगर बात करते हैं swami prasad maurya की, तो swami prasad maurya uttarpradesh की राजनीति में बहुचर्चित चेहरा रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा रसूख रहा है उनका। और ऐसे में देखा जाए तो उनका जो कहीं ना कहीं जो साथ था वो mayawati के साथ ज़्यादा देखे गए। mayawati की पार्टी में कई अहम पदों पर यहाँ पर जिम्मेदारियाँ निभाते रहे हैं। अखिलेश यादव की पार्टी में भी वो यहाँ पर गठबंधन के तहत रहे हैं या यूँ कहें कि मंत्री पद पर भी रहे हैं। तो अब स्थिति ये है कि अब swami prasad maurya अपने आप के लिए एक सियासी ज़मीन की तलाश कर रहे हैं या यूँ कहें कि एक सहारा ढूंढते हुए नजर आ रहे हैं। वही स्थिति mayawati की है, लेकिन mayawati अब भी कहीं ना कहीं अपनी राजनीति जो है वो अपने दम पर लड़ना चाहती हैं और या यूं कहें कि उपचुनाव में अपने दम पर लड़ती हुई यहाँ पर आ रही हैं। तो ऐसे में अब कहीं ना कहीं जो उनका जो सेल्फ कॉन्फिडेंस है या यूं कहें कि ओवर कॉन्फिडेंस है वो कहीं ना कहीं उनको ले डूबा आम चुनाव में। तो आम चुनाव के बाद भी अगर mayawati इस तरीके की राजनीति चलती हुई नजर आती हैं और अगर इस तरीके के समीकरण बनते हैं कि mayawati को भी कहीं ना कहीं यहाँ पर कुछ सीटें मिलने के अनुमान लगाए जा रहे हैं, लेकिन अगर mayawati यहाँ पर गठबंधन कर लेती हैं तो बेशक मैं मानता हूँ कि कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश की राजनीति में दो से तीन सीटें mayawati के पाले में आती हुई नजर आ सकती हैं। लेकिन mayawati की पार्टी की स्थिति अभी काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर है। आपने देखा कि जो हरियाणा में जो विधानसभा चुनाव हुए उसमें इनेलो के साथ गठबंधन था, अभय सिंह चौटाला के साथ गठबंधन करते हुए चुनावी मैदान में उतरी, वहां पर भी कहीं ना कहीं हार का सामना करना पड़ा। तो स्थिति साफ है कि mayawati को गठबंधन की जरूरत है, किसी सहारे की जरूरत है और वही सहारा कहीं ना कहीं swami prasad maurya भी ढूंढते हुए नजर आ रहे हैं। और ऐसे में अगर दोनों गठबंधन कर लेते हैं तो हो सकता है कि परिणाम जो है कहीं ना कहीं उनके फेवर में आते हुए नजर आए, और अगर गठबंधन नहीं करते हैं तो swami prasad maurya का तो कुछ बिगड़ेगा नहीं, लेकिन देखा जाए तो साफ तौर पर mayawati जो है वो अपना सियासी रसूख खोती हुई यहाँ पर उत्तर प्रदेश की राजनीति में नजर आ सकती हैं।
जी बिल्कुल, कहीं ना कहीं mayawati का जो रसूख है धीरे-धीरे खोता हुआ नजर आ रहा है। यही कारण है कि अब उनको भी इन छोटे-छोटे दलों का सहारा ले लेना चाहिए, नहीं तो आने वाले दिनों में महाराष्ट्र में उन्होंने चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है, वहां पर भी वो एकला चलो की राजनीति अपनाते हुए नजर आ रही हैं। वहीं उपचुनाव की अगर बात करें तो उपचुनाव में भी mayawati जिस तरीके से चुन चुन कर प्रत्याशी उतार रही हैं, उससे ये माना जा रहा है कि इसका फायदा जो होगा वो भारतीय जनता पार्टी को होने वाला है। अब ऐसे में भारतीय जनता पार्टी अगर mayawati की वजह से इस बार एक दो सीटें निकाल लेती है तो कहीं ना कहीं अखिलेश यादव का इसको सबसे बड़ा नुकसान झेलना पड़ सकता है। देखना ये होगा कि क्या अखिलेश यादव इतनी आसानी से हार मान लेंगे, क्योंकि इस बार के जो विधानसभा चुनाव होंगे 2027 में, वो कहीं ना कहीं इस बार के उपचुनाव की रणनीति को साझा करते हुए नजर आएंगे। वहीं दूसरा सवाल अगर मनीष आपसे ले तो यहाँ पर ये माना जा रहा है कि अगर इस बार अखिलेश यादव ज़्यादा से ज़्यादा सीटें लेकर आते हैं तो क्या 2027 के विधानसभा चुनाव में आज़ाद या mayawati के साथ गठबंधन होने की कोई संभावना नजर आ रही है?
जी।
क्योंकि mayawati जिस तरीके से अकेले ही चुनावी मैदान में उतरना चाहती हैं, लेकिन उसका कोई फ़ायदा उनको नहीं मिल रहा है।
जी।
लगातार जब वो अखिलेश यादव के साथ 2019 में गठबंधन में थी, 10 सीटों पर जीत की दर्ज की और अखिलेश यादव 5 सीटों पर सिमट गए थे, लेकिन इस बार कहीं ना कहीं पूरा माजरा जो है वो बदलता हुआ, उल्टा पड़ता हुआ नजर आ रहा है।
जी।
तो 2027 के जो स्ट्रैटेजी होगी वो mayawati की तरफ से क्या होती हुई नजर आ सकती है?
जी बिल्कुल, म- यहाँ पर माही अगर 2027 के विधानसभा चुनाव की बात कर लें तो अब ज़्यादा समय नहीं रह गया, मतलब तीन साल मुश्किल से रह गए हैं। तो अब इस स्थिति में कहीं ना कहीं जो समाजवादी पार्टी है वो तो पूरी तरह से कॉन्फिडेंट है कि लोकसभा चुनाव में उन्होंने इतनी बड़ी जीत हासिल करी। मैं मानता हूं कि मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद जिस तरह से अखिलेश यादव ने पार्टी को उठाया है, अपनी पार्टी को मजबूत किया है, अपनी पार्टी के एक एक नेता को, एक एक मंत्री को जिस तरह से मजबूत करते हुए नजर आए हैं, लोकसभा चुनाव में सैंतीस सीटें जो जीतते हुए नजर आए उत्तर प्रदेश में, और कहीं ना कहीं अब आगामी चुनावों को लेकर, चाहे वो विधानसभा का उपचुनाव हो जो नौ सीटों पर फिलहाल होना है और उसके बाद 2027 का विधानसभा चुनाव हो, उसको लेकर कहीं ना कहीं अखिलेश यादव पूरी तरह से पार्टी को मजबूत करने की कवायद में लगे हुए हैं। और आप देखिए कि किस तरीके से उन्होंने लोकसभा चुनाव के दौरान जीत दर्ज की और देश की तीसरी पार्टी अपनी पार्टी को बनाते हुए यहाँ पर नजर आए। समाजवादी पार्टी देश की तीसरी सबसे बड़ी पार्टी बनती हुई नजर आई। तो अब स्थिति साफ है कि अखिलेश यादव राजनीति के मैदान में जिस तरह से कमबैक करते हुए नजर आए हैं और राजनीति के जो उन्होंने अपने जो तरीके हैं वो बदले हैं, रणनीतियां बदली हैं, लोगों को, लोगों के बीच जाकर उनकी समस्याओं को जाना है, उन पर काम किया है। तो स्थिति साफ है कि 2027 के विधानसभा चुनाव में भी अखिलेश यादव को अच्छा खासा बहुमत यहाँ पर मिलता हुआ नजर आ सकता है, या यूं कहें कि हो सकता है कि सरकार भी कहीं ना कहीं उनकी बनती हुई नजर आ सकती है, क्योंकि उत्तर प्रदेश में जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी के अंदर अंतरकलह का माहौल देखा जा रहा है। अब आप देखिए कि लोकसभा चुनाव के बाद जिस तरीके से उपचुनाव का ऐलान हो जाता है, नौ सीटों पर उपचुनाव की तारीखों का ऐलान हो जाता है, उसके बाद एनडीए के समर्थित दलों में आपसी सहमति नहीं बन पाती है कि किसको कितनी सीट सौंपी जाएगी। भारतीय जनता पार्टी यहाँ पर कहीं ना कहीं देखा जाए तो आठ सीटें अपने पास रखती हुई नजर आ रही है। अब जो बची एक सीट है उस पर अब सवाल ये उठ रहे हैं कि वो सीट किसके पास जाएगी। तो अब ऐसे में एनडीए के समर्थित दल पूरी खींचतान करते हुए नजर आ रहे हैं। तो स्थिति साफ है कि एनडीए की स्थिति उत्तर प्रदेश की राजनीति में दो हज़ार सत्ताईस के विधानसभा चुनाव को लेकर ज्यादा बेहतर नहीं है। तो अब स्थिति अगर इंडिया गठबंधन की देख लें या खाली अखिलेश यादव की समाजवादी पार्टी की बात कर लें तो अब कहीं ना कहीं अखिलेश यादव ने दो हज़ार सत्ताईस के विधानसभा चुनाव को साधने के लिए तमाम यहाँ पर अपने जो पुराने खफा जो उनके नेता रहे हैं या जो पार्टी छोड़कर जा चुके हैं उनको भी बुलाने का पूरा प्रयास करते हुए नजर आ रहे हैं। और यहाँ पर जिस तरीके से जो नेता बागी हुए हैं उन पर कार्रवाई करने की बात करते हुए नजर आए हैं, तो स्थिति साफ है कि अखिलेश यादव ने जिस तरह से चुनाव जीता उसके बाद अब कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा एक्टिव होते हुए नजर आ रहे हैं। और अगर यहाँ पर mayawati और आज़ाद के साथ गठबंधन दो हज़ार सत्ताईस के विधानसभा चुनाव में कर लेते हैं तो दोनों ही पार्टियों को, बहुजन समाज पार्टी और आज़ाद समाज पार्टी, दोनों को ही यहाँ पर उसका एक बड़ा फायदा उठाना पड़ सकता है। और ऐसे में अगर उनको फायदा होता है तो बेशक मैं मानूंगा कि कहीं ना कहीं अब ये कहा जा सकता है कि अब समाजवादी पार्टी के साथ साथ अब mayawati की बहुजन समाज पार्टी और आज़ाद समाज पार्टी दोनों ही इंडिया गठबंधन का हिस्सा बनते हुए नजर आ सकते हैं दो हज़ार सत्ताईस के विधानसभा चुनाव से पहले।
जी बिल्कुल, कहीं ना कहीं मनीष ने जिस तरीके से पूरी स्थिति बताई है वो समीकरण तो बनते हुए नजर ही आ रहे हैं, लेकिन उसके साथ ही अगर देखा जाए तो 2027 के विधानसभा चुनाव में अगर mayawati गठबंधन नहीं करती हैं तो जाहिर तौर पर उनकी पार्टी के लिए बड़ी मुसीबत खड़ी हो सकती है। अब ऐसे में आकाश आनंद वो पार्टी संभाल पाएंगे या नहीं, ये बड़ा सवाल खड़ा होता हुआ नजर आ रहा है। वहीं उनके कंपैरिजन में चंद्रशेखर आज़ाद रावण लगातार जनता के बीच में अपना जनाधार बढ़ाते हुए नजर आ रहे हैं। फिलहाल अभी तो काफ़ी समय है उसमें, लेकिन जो उपचुनाव की जो सीटें हैं इसमें mayawati और चंद्रशेखर आज़ाद, भारतीय जनता पार्टी, अखिलेश यादव किस तरीके का प्रदर्शन करेंगे ये जानना कहीं ना कहीं बेहद अहम है। और आपको क्या कुछ लगता है उत्तर प्रदेश की राजनीति को लेकर, आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा NEXT9NEWS पर।